अगर आपसे पूछा जाएं कि आपके लिए सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरी है तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे जॉब, घर, गाड़ी, कपड़ा, साथ कुछ हैसा ही कहेंगे लेकिन मैं कहूं यह सब बेमतलब की बात है तो आप क्या कहेंगे? चलिए मैं आपको इस दुनिया की सबसे बड़ी ज़रूरत के बारे में बताता हूँ और वह सबसे बड़ी ज़रूरत है रुपईया आपने यह कहावत तो सुना होगा कि बाप बड़ाना भीया सबसे बड़ा रुपईया सभी को मेरा प्रणाम सोसल टीवी के खास सो डेली स्टोरी में मैं अरुनेंदर आप सभी का स्वागत करता हूँ आज मैं रुपईया के बारे में क्यों बात कर रहा हूँ? इसका एक कारण है दरसल इन दिनों पूर्णिया के एसीपी दैसंकर के घर में Special Vizilance Unit की टीम का छापा पड़ा पहले यह जान लेते हैं कि Special Vizilance Unit होता क्या है Special Vizilance Unit का गठन 1966 में किया गया था इसका काम है देश की सभी सरकारी करमचारी के आए पर नजड़र रखना उसके साथ ही करमचारी द्वारा अवेद तरीके से कमाने और फ्राश्चार फैलाने पर भी नजर रखना हाँ तो अब बात करते हैं दैसंकर की जब दैसंकर के घर पर स्पेशल विजिलेंस यूनिट का छापा पड़ा तो दैसंकर का दिमाग शकर आ गया और उनके यहां से बरामत अवेद पैसे कई महत्पोर्ण दस्तावेज अवेद निवेज की जानकारी से हमारा दिमाग शकर आ गया हम सोचने पर मजबूर हो गए दैसंकर पूर्णिया के अवास में 2.96 लाग कैस 28 लाग के सोने का जेवर एक डायरी जिसमें 50 लाग का लेंदेन का हिसाब मिला है इसके अलावा पटना में 2 फ्लैट जिसमें करीब करीब 1.52 लाग का कैस लगबग 35 लाग जेवर एक इनोवा कार एक कमपास जीप और फ्लैट के इंटेरियर में 67 लाग खर्च हुए उसका दस्तावेज वही थाना ध्यक्ष के ठिकाने से 9.70 लाग कैस एक वेगनार कार एक इक इको स्पोर्ट्स कार 9 लाग के जेवर रीडर के घर से 4 बैंक पास्बुक और 2 मुवाइल फोन बिल्डर के घर से 3 कम्प्यूटर हार्ड एक्स CCTV कैमरा का DVR सोने का दोचन डाइमंड का दोचन जिसका अभी मुल्यांकन जा रही है क्यों दिमाग चकरा गया न और क्या-क्या मिल ला है बताते हैं छोटे से ब्रेक के बाद आपने यह तो जान लिया कि दैसंकर के घर से क्या-क्या मिला है अब आपको बताते हैं कि इसमें कौन-कौन सामिल है क्योंकि इतना पैसा अकेले कमाना थोड़ा मुस्किल है दैसंकर ने रिस्वत के पैसे लेने के लिए रिडर निर्मल कुमार सिंग, धानेदार संजय कुमार सिंग, डिवटी पर रहने वाले सिपाही सावन कुमार, संजीव कुमार को सामिल किया था मामले को लेकर स्पेशल विजिलेंस के यूनिट के ADZ हसनेन खान ने बताया कि छापे मारी में काफी बेनामी संपती का उजागर हुई है और दैसंकर ने काफी पैसे रियल इस्टेट के कारोवार में लगा रखा है दैसंकर ने अपने साथ साथ अपनी पतनी, बिल्डर संजीव और अन्य लोगों के नाम पर भी कई जमीन और फ्लेट लेकर रखा इसके साथ साथ अवे तोर पर कमाई के पैसे लाने और ले जाने के लिए नीजी वाहन, स्टाफ, बॉडिगार्ड, सरकारी वाहन का इस्तमा चाया हुआ है, छापे मारी के बाद दैसंकर के उपर मुकदमा दर्ज कर लिया गया और कारवाई सुरू कर दी गई है, लेकिन अब सवाल यह है कि लोग प्रसाशन पर भरोसा कैसे करेंगे, इस घटना से यही समझ में आता कि आखिर लोग रिस्वत देते ही क्यों है, सरका में में और क्या-क्या होगा और क्या-क्या देखने को मिलेगा, आज आप लोगों से एक सवाल पूछता हूँ, क्या आपके लिए पैसा ही सब कुछ है, अगर हाँ तो क्यों है, और नहीं तो क्यों नहीं, आज के लिए बस इतने ही, मुझे दीजे इजाजत फिर मुलाकात ह तब तक के लिए सोसल टीवी को देखते रही है, प्रणाम धन्यवाद